उत्तरपदेश में चौथे चरण में इस बार महा मुकाबला हो रहा है जहां एक तरब बीजेपी अपने 2014 के इतिहास को दोहराने की कोशिश कर रही है वही कॉंग्रेस और गडबंधन अपने खुचुके जनाधार को पाने की कोशिश में जुटा है बात इटावा की करें तो सपाधश अखलेश यादो के ग्रेजिले की इस सीट को बीजेपी ने 2014 के चुनाओं में स्पी से छीन लिया था बीजेपी ने इस बार इस सीट से वर्तमान सांसर अशोक कुमार दोहरे को टिकट काट कर आगरा से सांसर राम संकर कठेरिया को मैदान में उता रहा है सांसर अशोक दोहरे कॉंग्रेस का दामन थाम कर इस बार मुगाबले में S.P. ने इस सीट से रामशंकर कठेरिया को मैदान में उतारा है वही शियोपाल यादो भी सीट पर S.P. के वोड बैंक में सेंद लगाते दिख रहे हैं जिसे मुकाबला त्रिकोडियो होता जा रहा है वही बात कन्योच की करें तो डिमपल यादो की सीट पर सीधा मुकाबला गडबंधन बनाम बिजेपी है बिजेपी के सुपरत पाठक इस बार डिमपल यादो को कड़ी टकर दे रही है लिमपल के पक्ष में मायवती और अखिलेश ने सभा की तो सुपरत पाठक के लिए पियम मोदी ने रैली की इस बार कानपूर के लड़ाई कॉंग्रेज बनाम बिजेपी दिख रही है बिजेपी ने इस सीट से कददावर नेता मुरली मनोहर्जोशी का टिकट काट कर राज सरकार के मंतरी सत्य देव परचोरी को मैदान में उतारा है कॉंग्रेज के कददावर नेता श्री प्रकाल जैश्वाल बिजेपी के शहरी वोर्ट बैंक में सेंथ लगा कर इस सीट को जीतने की कोशिश में लगे हुए गडबंधर उमीदवार रामकुमार मुकाबले को त्रिकोडिय बनानी की कोशिश तो कर रही है लेकिन फिलहाल मुकाबला बिजेपी बनाम कॉंग्रेज ही दिख रहा है वही कानपूर से सटी इस सीट पर बिजेपी ने मौझूदा सांसर देवेंदर सिंग भोले पर दाउं लगाया है जबकि गडबंधन की ओर से निशा सचान एसपी के टिकट पर मैदान में है कॉंग्रेज ने पूर्मंत्री राजा रामपाल पर दाउं लगाया है जानी यहां मुकाबला त्रिकोडियों होता दिख रहा है बात जालाओन की करें तो बिजेपी ने सीट से वर्तमान सांसर भानू परताप सिंग को टिकट दिया है जबकि बिएसपी से अजय सिंग मैदान में है कॉंग्रेस ने सीट पर पिछले चुनाओं में बिएसपी से नंबर दो पर रहे बरजलाल खबर को टिकर दे कर लड़ाई को त्रिकोडिय बनाने की कोशिश तो की है लेकिन मुख्य मुकाबला यहां भी बिजेपी बनाम कटबंधन ही दिख रहा है जासी में केंद्रिय मंत्री उमा भारती के चुड़ाओं लड़ने से इंकार के बाद बिजेपी ने सीट पर बैदिनाद ग्रूप के मालिक अमराग शर्मा पर दाओं खेला है एसपी ने अपने पुराने चहरे सीपी सिंग की जगा इसबाश शाम सुंदर सिंग को मैदान में उतारा है कॉंग्रेस ने भी अपने पुराने चहरे पर दीप जैन आदिती की बजाए शिऊशरन कुश्वाहा पर दाओं खेला है यानि सीट पर सभी पार्टियों ने नए चहरों पर दाओं खेला है वही हमीरपूर सीट पर बिजेपी ने मौजूदा सांसाथ कुमर पुषपेंद सिंग चेहल पर दाओं लगाया है गटबंधन की ओर से बीएसपी के टिकट पर दिलीप सिंग मैदान में है कॉंग्रेस ने अपने पुराने चेहरे पृतम सिंग लोधी पर एक बार फिर दाओं लगाया है यहां भी मुकाबला आमने सामने का है हर्दूई में बीजेपी ने इस बार इस सीट से अपने सांसत अंशुल वर्मा का टिकट काट कर जै परकास पर दाओं लगाया है जबकि सपा से उशा वर्मा उमीदवार है कॉंग्रेस ने इस सीट पर विरेंद्र कुमार को टिकर दिया है 2014 चुनाओं में मिले मतों की आधार पर अगर विश्लेशन करें तो सपाबस्पा का वोड़ बीजेपी के वोड़ से बहुत अधिक हो जाता है अब ये 23 मई को हिसाब हो पाएगा कि चौथे चरण में उत्तर प्रदेश की जनताने किसे अपना नेतर तो सोपा है Bureau Report, India News